Hello everyone, welcome back to my channel kidslearningfun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं LKG exam sheet. इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ इसका पार्ट वन शेयर किया है, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां जाकर के उसको चेक कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आपको मेरी वीडियो जो है वो आपके बच्चों के लिए हेल्पफुल लग रही हैं, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली जितनी भी न्यू वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So first question we have, write the missing letters. So यहाँ पे हमने अल्फ़ाबेट लिखे हैं और ये अल्फ़ाबेट हमारे कैपिटल लेटर्स हैं। तो आपको बच्चों को बोलना है जहाँ जहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, यानी कि ब्लैंक्स छोड़े गए हैं, उनको कंप्लीट करना है। सो यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है ए, और ए के बाद आएगा बी, सी, सी के बाद आएगा डी, ई, ई के बाद आएगा F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z. So इस तरीके से आपको बच्चों को जो कैपिटल लेटर्स है उनको फिलअप करवाना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, write the letters in A B C order, यानी कि जिस तरीके से जो लेटर्स हैं वो चलते हैं हमारे, उसी तरीके से हमारे को यहाँ पे फाइंड आउट करके लिखने हैं। सो यहाँ पे दिया गया है एफ डी ई। सो अगर हम इसको सीक्वेंस में देखेंगे तो आएगा डी ई एफ। तो हमें यहाँ लिखना है D E F. Next number पे हमें दिया गया है एस आर टी, और अगर हम सीक्वेंस में इसको लिखेंगे तो आएगा R S T, R S T. Next number पे दिया गया है एल जे के। सो इसको हम सीक्वेंस में लिखेंगे तो क्या आएगा, J K L, J K L. So last में हमें दिया गया है वाई एक्स वी. सो इसको हम लिखेंगे तो आएगा एक्स वाई। सो यहाँ पे हमने कंप्लीट किया हमारे write the letters in ABC order. So next question we have write the correct pair. So यहाँ पे हमें कुछ पेयर्स दिए गए हैं जिसमें capital letter and small letters में दिए गए हैं। सो उनको हमें फाइंड आउट करना है। जो करेक्ट पेयर है उसके ऊपर हमें राइट का निशान लगाना है और जो रॉन्ग है उसको हमें क्रॉस का निशान लगाना है। सो फर्स्ट नंबर पे दिया है capital A small A, so ये करेक्ट है। कैपिटल बी स्मॉल डी, यहाँ पे बी आना चाहिए था तो ये रॉन्ग है। कैपिटल एस और इसको रिवर्स करके लिखा गया है तो ये भी रॉन्ग है। कैपिटल सी स्मॉल सी, ये करेक्ट है। कैपिटल डी स्मॉल बी ये भी रॉन्ग है। कैपिटल ई स्मॉल ई ये हमारा करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे हमने जो करेक्ट पेयर थे उनके ऊपर राइट का निशान लगाया है और जो रॉन्ग थे उनको हमने क्रॉस किया है। So next question we have write the first letter for each picture. यहाँ पे हमें कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं और इनको हमें देखना है, समझना है और फिर जो इनका फर्स्ट लेटर है वो हमें यहाँ पे राइट डाउन करना है। सो फर्स्ट नंबर पे हमें कौन सी पिक्चर ड्रॉ करके दी गई है? ये है ट्री की पिक्चर। सो ट्री ट यानी कि यहाँ पे टी आएगा। नेक्स्ट पिक्चर है हमारी बॉल, बी ब बॉल। सो हम यहाँ पे लिखेंगे B. So next picture we have kite, K क काइट। सो यहाँ पे हम लिखेंगे के। नेक्स्ट पिक्चर है कप, सी क कप। नेक्स्ट पिक्चर है हमारी मैंगो, एम म मैंगो। जी ग ग्रेप्स। एस स शिप। है पी प पेंसिल। सो यहाँ पे हमने कंप्लीट किया हमारे first letter for each picture. So next question we have match the capital letters to small letters. तो यहाँ पे कैपिटल लेटर्स दिए गए हैं, यहाँ पे स्मॉल लेटर्स दिए गए हैं। आपको बच्चों को बोलना है कि दोनों को रीड करके फाइंड आउट करना है कि कैपिटल लेटर्स को स्मॉल लेटर्स के साथ मैच करना है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिएगा। सो यहाँ पे है कैपिटल बी और स्मॉल बी है हमारा यहाँ पे। सो हम इसको इसके साथ मैच करेंगे। Capital D small D, capital E small E, capital G small G, capital I small I, capital M small M, capital N small N. तो यहाँ हमने कंप्लीट किए हैं हमारे capital letters to small letters. So next question we have write the last letter of given picture. यहाँ पे हमें कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं और इनको हमें रीड करना है और उसके बाद जो इसका लास्ट लेटर आएगा वो हमें यहाँ पे लिखना है। सो फर्स्ट नंबर पे हमें यहाँ पे एक बॉक्स की पिक्चर ड्रॉ करके दी गई है। बॉक्स कस एक्स आएगा लास्ट में, तो हम यहाँ पे लिखेंगे एक्स। ये है मून की पिक्चर, मून न एन, एन साउंड आ रहा है तो हमें यहाँ लिखना है एन, मून। फ्लावर, र, र किसका साउंड है? आर का साउंड है। ये है बैट, बी ए टी, ट यानी कि टी का साउंड है तो लिखेंगे बैट। नेक्स्ट पिक्चर है यहाँ पे बोट, ट अगेन टी का साउंड आ गया है। Apple, E.
So यहाँ हमने कंप्लीट किया हमारे last letter of given pictures. So here we have question number 7, match the letters with the pictures. तो यहाँ पे लेटर्स दिए गए हैं और उनसे रिलेटेड यहाँ पे पिक्चर हमने ड्रॉ की है। सो उनको हमें मैच करना है। सो फर्स्ट लेटर हमें दिया गया है T, T for T shirt. So हम इसको इसके साथ मैच करेंगे। C, C for cap. H, H for house. S, S for sparrow. I, I for ice cream. F, F for fan. And last में है D, D for drum. So यहाँ पे हमने लेटर्स के साथ उनकी पिक्चर्स को मैच किया है। सो, यहाँ पे हमारा लास्ट क्वेश्चन है complete the small letter series. पहले हमने कैपिटल लेटर्स देखे थे, अब हम यहाँ पे स्मॉल लेटर्स को देखेंगे। सो स्मॉल लेटर्स में यहाँ पे दिया गया है ए बी सी और बाकी ब्लैंक्स दिए गए हैं। सो, उनको हमें बच्चों से कंप्लीट करवाना है। सो सी के बाद आएगा D E F. Next number पे दिया गया है जी एच आई, आई के बाद आएगा J K L. नेक्स्ट नंबर पे है एम एन ओ, ओ के बाद आएगा पी क्यू आर। लास्ट में दिया गया है एस टी यू, यू के बाद आता है वी डब्ल्यू एक्स एंड वाई के बाद आएगा जी। तो यहाँ हमने कंप्लीट किया हमारे स्मॉल लेटर सीरीज। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है LKG English exam sheet. I hope ये वर्कशीट आपके बच्चों के लिए हेल्पफुल होने वाली है। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। सो, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.